हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी सिलाई के लिए मोस्टली किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। आ, सबसे पहले सिलाई मशीन, इसके बिना तो आप कुछ आगे स्टार्ट ही नहीं कर सकते। उसके बाद बेसिकली आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए मैं उनके बारे में आज आपको बताऊंगी। सबसे पहले नोटपैड और पेन, ताकि आप जो भी सिलाई करना चाहते हो या सूट पैंट जो भी कटिंग करो उसका नाप पहले डायरी के अंदर नोट कर सको, ताकि आपको बार बार उस चीज़ को नापना ना पड़े। दूसरा इंच टेप, सिलाई नापने के लिए भी, उसके बाद सूट या पे जो भी आप कट करोगे पैंट वगैरह उसमें निशान लगाने के लिए। कैंची, ये थोड़ी अच्छी क्वालिटी की ही लेना, क्योंकि अगर कैंची अच्छी क्वालिटी की नहीं है और अगर हमारा कपड़ा टेढ़ा मेढ़ा कटता है तो उससे हमें प्रॉब्लम होती है सिलाई करने के बाद। ठीक है, ये छोटा, इसको क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, कैंची ही है मेरे लिए तो। ये धागे कटिंग, जब कभी आपकी सिलाई गलत हो जाती है उसको उन धागों को हटाने के लिए, और सिलाई में बार बार जब कपड़ा हटाते हैं तो उसका धागा कट करने के लिए। चौक्स सिलाई पे निशान मारने के लिए, कभी भी किसी स्केच पेन या कलर से निशान नहीं मारे किसी भी सूट पर, क्योंकि बाद में हमें दिक्कत आती है। और ग्लू, कोई भी बटन वगैरह पेस्टिंग के लिए। रिफ्यूजिंग टेप, रिफ्यूजिंग टेप जब हमारा सूट कभी कहीं से ऐसी जगह से कट जाए जहां हम सिलाई नहीं मार सकते और हमारा बिगड़ जाता है सूट वगैरह, तो उस जगह पे हम रिफ्यूजिंग टेप लगा के विदाउट सिलाई किए हुए उस कट को बंद कर सकते हैं। फिर उसके बाद होती है रिफ्यूजिंग पेपर। ये मोस्टली काम आता है जब हमारा कपड़ा हल्का होता है और उसको बेस बनाने के लिए, ताकि मशीन में जब हम उस कपड़े को डालें तो वो आराम से सिलाई हो उसके। धागे धागे आप सिंगल सिंगल भी लेके आ सकते हो। सिलाई अगर आप खुद के लिए कर रहे हो तो सिंगल धागा ही खरीदे। ये है सलवार के पायचे बनाने के लिए। ऑयलिंग, ऑयलिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप सिलाई करते हो तो। आप एक या दो सूट सिलने के बाद मशीन के अंदर ऑयलिंग ज़रूर करें ताकि आपकी मशीन बिल्कुल हल्की चले, आपको कोई दिक्कत ना हो, धागा ना अटके और मशीन की सफाई होती रहे। सुई, सुई की नॉलेज आपको होना बहुत ज़रूरी है कि आपकी मशीन के अंदर कितने नंबर की सुई लगेगी या आपको पतली सुई चाहिए, तुरपाई के लिए कौन सी है, पाइपिंग निकालने के लिए कौन सी है। नेक्स्ट डिज़ाइन, इसमें नेक्स्ट डिज़ाइन अगर आप मार्केट से ख़रीदते हैं तो आपको बुक, बुकरम की काफ़ी बचत भी होती है और अगर हम बेसिक से स्टार्ट करते हैं तो हमें कटिंग्स वगैरह कम आती है। तो अगर आप रेडीमेड ख़रीदते हैं ये आपको काफ़ी काफ़ी सस्ते पड़ते हैं, तो आप ये लेके आ सकते हो। स्केल ये है पैंट की कटिंग के लिए ये स्केल है। तो अगर आप स्केल नहीं भी ख़रीदते हैं तो भी आप कटिंग आराम से कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास स्केल है तो एक आप परफेक्ट शेप के अंदर आप कटिंग्स डाल सकते हो।
और इसके अलावा आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है सिलाई के लिए, क्योंकि कपड़ा वेस्ट करने से पहले हम यही सोचते हैं कि हमारा कप सिलाई अगर हम करें तो ये वेस्ट ना हो जाए, कॉस्टली कपड़ा है, फिर हम टेलर के पास चले जाते हैं। तो इसके लिए कॉन्फिडेंस थोड़ा ज़रूरी है। तो अगर आपको और कुछ जानना है किसी भी चीज़ के बारे में तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपको उनके बारे में ज़रूर बताऊंगी। Thank you, please subscribe my channel.